चाय गर्म होती है, आइसक्रीम ठंडी होती है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा कहते समय हम पदार्थों के किस गुणधर्म के बारे में बात कर रहे हैं? हम तब तापमान की संकल्पना को हमेशा उस पदार्थ के गर्म अथवा ठंड होने के साथ जोड़ते हैं। हम तापमान का स्पर्श से अथवा कुछ अंतर से भी अनुभव कर सकते हैं। चाय गर्म है, यह ठंडी हमें महसूस होती है, यहाँ कड़ाके की ठंड है। ये कुछ ऐसे संकेत हैं जो वस्तु के गुणात्मक अवस्था की ओर संकेत करते हैं। अनेकों बार हमारी ज्ञानेंद्रिय हमें गलत संदेश भी दे सकती है। हम दो प्याले लेंगे, एक स्टील का है और दूसरा प्लास्टिक का। ये दोनों प्याले हम फ्रीज में रखेंगे। दो घंटे के बाद हम उन्हें बाहर निकालेंगे। कौन सा प्याला ज्यादा ठंडा होगा? स्टील का प्याला ज्यादा ठंडा लगेगा। ऐसे क्यों? सच में तो दोनों प्याले समान तापमान में रखे गए थे, फिर भी स्टील का प्याला प्लास्टिक के प्याले से अधिक ठंडा हो गया। आपके विचार में ऐसा क्यों हुआ होगा? हमें दोनों वस्तुओं का अलग-अलग तापमान महसूस हुआ क्योंकि धातु में प्लास्टिक या फिर लकड़ी की अपेक्षा ऊष्मा का संवहन अधिक मात्रा में होता है। हमें मात्र वस्तुएं कितनी उष्ण है या कितनी ठंडी है ये समझने हेतु किसी उपाय की आवश्यकता होती है। हम उष्णता के संवहन की मात्रा को नापना नहीं चाहते हैं। एक बर्तन में गर्म पानी तो दूसरे बर्तन में ठंडा पानी भरेंगे। यदि हम दोनों बर्तनों में स्याही की कुछ बूंदें डालें तो क्या होगा? क्या स्याही दोनों बर्तनों में समान रूप से फैलेगी? हमें ऐसे दिखाई देता है कि गर्म पानी के बर्तन में स्याही जल्दी फैलती है। हम जानते हैं सभी पदार्थ छोटे-छोटे कणों से अर्थात अणुओं और परमाणुओं से बने होते हैं। इन सभी पदार्थों में मौजूद अणु परमाणु यादृच्छिक गति से अर्थात अपने मनमाने ढंग से घूमते रहते हैं। जितनी अधिक हलचल होगी कणों में अधिक ऊर्जा निर्माण होगी। जितनी अधिक ऊर्जा उतना अधिक तापमान। फेट सिमुलेशन के जरिए चलिए अब हम विभिन्न अवस्थाओं में पानी के अणुओं की हलचल देखते हैं। बर्फ और बाष्प पानी के अणु किस प्रकार से घूमते हैं इसे हम देख सकते हैं।
जब हम पानी भरे बर्तन को गर्म करते हैं, तब पानी के अणुओं की हलचल ज़्यादा जल्दी और गोलाकार पद्धति से होने लगती है। उच्च तापमान में गर्म करने के बाद नियॉन अणु इस प्रकार से प्रतिक्रिया देते हैं। अणु निरंतर रूप में हलचल करते रहते हैं, उनमें गतिज ऊर्जा होती है। पदार्थों में जितनी भी गतिज ऊर्जा होती है, वो पदार्थ के कुल उष्णता के समानुपाती होती है। किसी भी पदार्थ का तापमान उस पदार्थ के अणु के गतिज ऊर्जा से संबंधित होता है। यदि दो अलग-अलग पदार्थों में समान गतिज ऊर्जा होगी तो दोनों पदार्थों का तापमान समान रहता है। हम जानते हैं कि किसी पदार्थ को गर्म करने पर उस पदार्थ के कुछ भौतिक गुणधर्म बदल जाते हैं। हम उष्णता के परिणाम के आधार पर पदार्थ कितना ठंडा या कितना गर्म है, इसका संख्यात्मक मूल्यांकन कर सकते हैं। इसके आधार पर हम दो पदार्थों का मूल्यांकन संख्याओं के आधार पर करते हैं, न कि गर्म या फिर ठंडा इन विशेषणों के आधार पर। अब हम एक स्क्रू लेंगे और उसे एक बहुत ही ठंडे विलयन में डुबोएंगे। थोड़ी देर बाद यदि हमने इस स्क्रू को निकालकर इसे एक धातु खंड पर रखा तो क्या होगा? कुछ समय के बाद ये दोनों वस्तुएं समान तापमान की हो जाएंगी। यहाँ ऊष्मा का वहन संचलन की प्रक्रिया द्वारा हो रहा है। इसी तंत्र का उपयोग करते हुए वस्तु की उष्णता अथवा शीतलता नापी जाती है। तापमान ये एक भौतिक परिणाम है जो उष्णता और शीतलता को व्यक्त करता है। तापमापी इस उपकरण द्वारा हम इसे नाप सकते हैं। तापमान किसी भी वस्तु की संपूर्ण ऊष्मा को नहीं दर्शाता है। वो तापमान यह मात्र ऊष्मा और शीतलता का सूचक है। सारांश, तापमान ये एक भौतिक परिणाम है जो उष्णता और शीतलता को व्यक्त करता है। तापमापी इस उपकरण द्वारा हम इसे नाप सकते हैं। अणु निरंतर रूप में हलचल करते रहते हैं, उनमें गतिज ऊर्जा होती है। किसी भी पदार्थ का तापमान उस पदार्थ के अणु के गतिज ऊर्जा से संबंधित होता है।